अस्सलाम वालेकुम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बात आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि Data Scientist किसे कहते हैं। Someone who understand less about the science than the ones who creates it and little less about the data than the ones who generates it, but exactly know how these two work together. कोई शख्स डेटा जनरेट कर रहा है, मिसाल के तौर पे वो आलू बेच रहा है, मिसाल के तौर पे वो ऑनलाइन अबायाज बेच रहा है, मिसाल के तौर के ऊपर वो किताबें बेच रहा है या कुछ भी बेच रहा है। अब वो डेटा जनरेट कर रहा है तो Data Scientist तो नहीं है, वो तो सेलर है, ई कॉमर्स का जो चीज़ें बेच रहा है। जो शख्स साइंस के ऊपर काम कर रहा है वो साइंटिस्ट है, वो जो तमाम ईजादात कर रहा है, तमाम फार्मूले निकाल रहा है, तमाम लैंग्वेजेस बना रहा है। Data Scientist को पता होता है कि दोनों आपस में कैसे काम करते हैं, किस किस्म के डेटा के ऊपर मैं मशीन लर्निंग का कौन सा एल्गोरिथम लगाऊंगा कि ये वाला आउटपुट निकल सके। मैं हमेशा कहता हूँ, think outside the box, think inside the box, be the box. एक अच्छे Data Scientist के लिए ये ज़रूरी नहीं कि दुनिया के तमाम काम उसको आते हों, कि उसको एआई भी आती हो, मशीन लर्निंग भी आती हो, जावा भी आती हो, पाइथन भी आती हो। उसको ये आना चाहिए कि सवाल क्या पूछना है, इसका जवाब कहाँ से और किस तरह मिलेगा, कौन-कौन सी रिसोर्सेज कहाँ अवेलेबल हैं, उन सबको पकड़ के एक साथ कनेक्टिंग दी डॉट्स वाली बात है, इस पज़ल के अंदर एक से कैसे सेट करना है कि जो हमारा साइंटिफिक मेथड की जो तरतीब है वो पूरी की पूरी हो सके। जो शख्स ये काम कर सके वो Data Scientist है, जो सवाल पूछ सके, जो हाइपोथेसिस क्रिएट कर सके, जो एक्सपेरिमेंट को डिज़ाइन कर सके, जो मेजरमेंट कर सके और आखिर में विजुअलाइजेशन पे करके या रिपोर्ट के ज़रिए उसके रिज़ल्ट को शेयर कर सके। ये होता है Data Scientist, ना इससे ज़्यादा ना इससे कम। आगे बात करते हैं अगली स्लाइड के अंदर कि Data Science के अंदर कौन-कौन से ट्रैक आपके पास हैं। अगर आप Data Science पढ़ रहे हैं तो आप आगे जाके क्या बन सकेंगे। इसके दस अलग-अलग पाथ हैं, उनके ऊपर थोड़ी सी तफसील में हम अगली स्लाइड्स पे बात कर लेते हैं।